इस कहानी की शुरुआत में हम सेलवर लेक एनिमल रेस्क्यू नाम के एक डॉग एडप्शन सेंटर को देखते हैं जहाँ पर एक सफेद डॉग कैरेट टॉय के साथ खेल रहा था उस एडप्शन सेंटर में उस सफेद डॉग के अलावा कई और डॉग मौजूद थे जो उस सफेद डॉग के साथ खेलना भी चाते थे लेकिन सफेद डॉग उनके साथ नहीं खेलता है जिससे वो वहाँ से चले जाते हैं अब डॉग एडप्शन सेंटर में जब पिया नाम की एक लड़की अपने लिए एक पेट डॉग खरीदने के लिए आती है तो उसे वही सफेद डॉग बहुत पसंद आता है इसलिए वो उसे खरीद लेती है और उसका नाम बोल्ट रखती है क्योंकि पिया ने डॉग को जो लॉकेट पहना आया था उस पर भी बोल्ट लिखा हुआ था अगले सीन में हम 5 साल के बाद का समय देखते है जब पिया बोल्ट के साथ होती है तो उसे उसके डैड का कॉल आता है जो काफी डरे हुए थे और पिया को बताते हैं कि वो कुछ दिनों के लिए घर से बाहर रहेंगे और साथी वो पिया को भी घर जाने से मना करते हैं क्योंकि उनकी जान को खतरा था पिया के डैड उसे समझाते हैं कि डरने की कोई बात नहीं है क्योंकि उसके साथ बोल्ट है अगले सीन में हम कुछ साइंटिस्ट को बोल्ट के उपर experiment करते हुए देखते हैं जिससे बोल्ट के अंदर super power आ जाती और वो एक super dog बन जाता है दरसल पिया के dad एक scientist थे जिने डॉक्टर कैलिको ने kidnap कर लिया था पिया के पास उसका super dog बोल्ट था इसलिए पिया के dad ने उससे कहा था कि डरने की कोई बात नहीं क्योंकि तुम्हारे पास बोल्ट है अब पिया किसी भी तरह अपने dad को डॉक्टर कैलिको की cat से छुडाना चाती थी से लिए वो बोल्ट के साथ एक building के छट पर जाती है जहां से वो दुर्बिन से देखती है कि सामने की building में डॉक्टर कैलिको ने पिया के dad को kidnap करके रखा था और वो उन से कुछ पूच रहा था पिया अपने dad को बचाने के लिए बोल्ट के साथ उस building की तरफ निकल पड़ती है लेकिन रास्ते में ही डॉक्टर कैलिको का एक आदमी पिया को पकड़ने के लिए उसके उपर हमला कर देता है लेकिन बोल्ट एजिन्ट की कार को अपने सर से टक्कर मार कर हवा में उला देता है पिया जब एजिन्ट से डॉक्टर कैलिको के लोकेशन के बारे में पूचती है तो वो और बोल्ट किसी तरह उनसे अपनी जान बचा कर भागते हैं लेकिन रास्ते में जब सामने से डॉक्टर कैलिको के बहुत सारे लोग हेलिकॉप्टर और गानियों से उनका रास्ता रोकने आ जाते हैं तो बोल्ट बहुत जोर चे भौकता है जिससे उनके सामने की सारी गानिया हवा में उड़ने लगती है और सारी लोग मारे जाते हैं इसके बाद पिया बड़े ही आसानी से बोल्ट को अपने गोध में उठा कर वहां से चली जाती है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि ये सब रियल लाइफ में नहीं हो रहा था बलकि एक सू की सूटिंग चल रही थी यानि कि रियल लाइफ में ना तो पिया के डैड को किसी ने किडनाइप किया था और ना ही बोल्ट एक सूपर डॉग था पिया को इसके बारे में पता था कि ये सिर्फ Soft की शूटिंग चल रही है लेकिन Bolt को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था और वो खुद को सच में एक सूपर डॉग समझता था जिसके पास बहुत सारी पावर्स थी सू के मेकर्स भी नहीं चाते थे की बोल्ट को सचाई का पता चले, इसलिए वो हर समय बोल्ट को ऐसा महसूस कराती थे कि वो सच में एक सूर डॉग है, अब सू के डार्क्टर जब सूटिंग की वीडियो देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि सूटिंग के दौरान इस्ति मीनी भी आ जाती है जो डिरेक्टर और सो के सारे मेंबर को धमकी देखर जाती है कि अगर सो के अच्छे व्यूज नहीं आए तो वो उन्हें सो से बाहर निकाल देगी इसलिए सभी अच्छे से काम करें अगले सीन में हम पिया को बोल्ट के साथ उसके वैन में देखते हैं जहांपर वो सूटिंग के बाद रहता था बोल्ट लगातार दरवाजे के दरब देख रहा था क्योंकि उसे डर था कि कहीं डॉक्टर कैली को के लोग एक बार फिर से उनका उपर हमला ना कर दे लेकिन पिया बोल्ट को समझाती है कि अब उनके उपर हमला करने के लिए कोई नहीं आएगा क्योंकि बोल्ट ने सभी को मार दिया था पिया जब अपनी घर वापस जाने लगती है तो बोल्ट उसे जाने से रोकता है लेकिन पिया वहाँ से चली जाती है जिससे बोल्ट बहुत दुखी होता है वापस जाते समय पिया अपनी मॉम से बोल्ट को साथ में घर ले जाने को कहती है लेकिन उसका मैनेजर ऐसा करनेशे साफ साफ मना कर दीता है वहीं बोल्ट के पास दो कैट आती है जो उससे कहती है कि इस बार तो वो डॉक्टर कैलिको के हमले से बच गया लेकिन जल्दी वो डॉक्टर कैलिको के कैद में होगा दरासल उन बिल्लियों ने भी बोल्ट का सो टीवी पर देखा था, इसलिए वो बोल्ट से ऐसी बाते कर रही थी, लेकिन बोल्ट उन बातों को रियल लाइफ में समझ रहा था, इसलिए वो भी डॉक्टर कैलिको से पिया और उसके डैड को बचाने का डिशाइट करता है, अगले सीन में हम सूटिंग के दोरान बोल्ट और पिय को साथ में देखते हैं, जो डॉक्टर कैलिको के लोगों से बचकर भाग रहे थे, अब पिया किसी भी तरह से डॉक्टर कैलिको के सूपर कम्प्यूटर तक पहुचना चाहती थी, ताकि उससे मिले इंफॉर्मेशन से वो अपने डैड को आजाद करा सके, पिया बोल्ट के साथ काफी मुस्किलों का शामना करते हुए किसी तरह डॉक्टर कैलिको के सूपर कम्प्यूटर तक पहुचने में काम्याब रहती है, और इस दोरान बोल्ट अपने सूपर स्ट्रेंथ की मदद से पिया की मदद कर रहा था, अब इससे पहले कि पिया सूपर कम्प्यूटर से इनफॉर्मेशन हासिल करती, वहाँ पर हेलिकॉटर से डॉक्टर कैलिको आ जाता है, जो पिया को किडनाप करके अपने साथ ले जाता है, और बोल्ट कुछ भी नहीं कर पाता, सूटिंग खत्म होने के बाद केयर टेकर बोल्ट को पकड़ कर अपने साथ ले जाता और उ उसके डाइट को डॉक्टर कैलिको के कैद से आजात कराना चाता था, वही बोल्ट मौका देकर किसी तरह वैंसे बाहर भाग जाता और पिया को ढोनते हुए स्टूडियो तक पहुँचता है, जहां पर सूट का एडिटर उस सीन को एडिट कर रहा था, जब कैद के बाद प पिया उसी बाक्स के अंदर कैद है, इसलिए वो सीसे को अपने सर से टककर मार कर तोड़ कर बाक्स तक पहुचने की कोसिस करता है, लेकिन सीसे से टककर के वज़ए से वो बेहोसो कर एक बाक्स के अंदर गिर जाता है, और उसे जब होस आता है तो वो खुद को एक दूसरी कैली को ही है, इसलिए वो लोहे की जाली को अपने सर से टककर मार कर तोड़ कर उस आदमी पर हमला करने का डिशाइट करता है, लेकिन जैसे ही वो लोहे की जाली को टककर मारता उसे बहुत जोर उसे चोट लगती है, और लोहे की जाली को कुछ भी नहीं होता, बोल्ट ये स सीपरकार के बॉक्स में पिया को किड्नाइब किया था ट्रक ड्रैवर जब बॉल्ट को ट्रक के सामने देखता है तो वो जोट से ब्रेक मारता है जिससे ट्रक पलट जाती है बॉक्स के खुलने पर जब बॉल्ट देखता है तो उसके अंदर पिया नहीं थी तो वो पिया की सर एक दरवाजे में फच जाता है और वो किसी तरह बहुत मुश्किल से अपना सर दरवाजे से बाहर निकालता है वहाँ पर बोल्ट को दो कभूतर मिलते हैं जो उसे मिली नाम की एक कैट के बारे में बताते हैं जो साइद बोल्ट की मदद कर सकती थी क्योंकि पिया को किड् कैलिको के बारे में कुछ भी पता नहीं लेकिन बोल्ट के जिद करने पर वो बोल्ट को हॉलिवुड का नकसा दिखा कर वहाँ जाने को कहती है क्योंकि बोल्ट के गले में मौजूद लॉकिट को देखकर मिली समझ चुकी थी कि बोल्ट एक फिल्मों में काम करने वाला आदमी समझकर मिली के साथ एक सोफे के नीचे छोप जाता है लेकिन अगले ही पल कुछ लोग सोफे को उठा कर एक ट्रक के अंदर रख देते हैं जिससे बोल्ट और मिली भी सोफे के साथ ट्रक के अंदर चले जाते हैं वहीं दूसरी तरह बोल्ट के खो जाने से पिया काफी दुखी थी अब पिया का मेनेजर पिया के पास आता है जो उसे बताता है कि वो हॉलिवुड लीड गेस्ट बन कर जाने वाली है पिया किसी भी सो में नहीं जाना जाती थी क्योंकि बोल्ट के खो जाने से वो बहुत दुखी थी वहीं दूसरी तरह बोल्ट और मिली ट्रक के अंदर फशे हुए थे जहांपर मिली को जब बोल्ट से पता चलता है कि उसके पास सूपर पावर है तो वो बोल्ट पर पीछे से हमला करके उसकी सूपर पावर चेक करने की कोशिस करती है लेकिन इस दोरान वो खुदी पीछे की तरफ गिर जाती है ट्रक का दरवाजा ट्रक से बाहर कूटता है रास्ते में बोल्ट को भूक लगने पर मिली उसे अपने साथ एक रेश्टोरेंट के पास ले आती है जहांपर वो बोल्ट को मासूम चहरा बना कर लोगों के पास से खाना लाने को कहती है क्योंकि इनसान अक्सर मासूम डॉगी को खाना खिलाते बोल्ट को मिली की बाते थोड़ा आजीब लगती है क्योंकि उसने इससे पहले कभी भी ऐसा किया नहीं था लेकिन मिली के कहने पर वो लोगों के घरों के सामने मासूम चहरा बना कर जाता है जिससे लोग बोल्ट से इंप्रेस होकर उसे खाना देते हैं लेकिन जब मिली ख कपल के वैन होम के सामने जाकर भौकता है तो कपल के घर में रहने वाला रंगू नाम का एक चुहा बोल्ट को देख लीता है और उससे मिलने के लिए वो घर से बाहर आता है क्योंकि वो बोल्ट का फैन था बोल्ट से मिलकर रंगू बहुत खुसता और जब वो बोल्ट से पिया के बारे में पूचता है तो बोल्ट रंगू को बताता है कि पिया को डॉक्टर कैली को किडनाप करके अपने साथ ले गया और वो मिली के साथ पिया को पकड़ने के लिए निकला है बोल्ट की बाते सुनकर रंगू को लगता है कि पिया के किडनाप होने के पीछे मिली क इसलिए वो मिली के उपर हमला करने लगता है लेकिन बोल्ट उसे समझाता है कि वो ऐसा ना करे अब रंगू भी बोल्ट के साथ पिया को बचाने की मिसन पर जाने की रिक्वेस्ट करता है जिस पर बोल्ट राजी हो जाता और अब वो तीनों पिया को बचाने के लिए निकल पूल पर लगे पूश्टर की मदद से वो दोनों ट्रेन के ऊपर कूच जाते हैं लेकिन इस दोरान मिली ट्रेन से नीचे गिरने लगती है। अब वो सभी ट्रेन के नीचे गिर जाते हैं अब मिली गुस्टे में एक पेड़ के ऊपर चड़ जाती हैं जो मिली और बोल्ट को पकड़ कर अपने साथ ले जाने लगते हैं। ताकि उसे ढूंड सके। लेकिन तबी वहाँ पर पिया के मैनेजर आ जाते हैं जो अपने साथ बोल्ट को भी लाए थे। बोल्ट को देखकर पिया बहुत खुस होती है लेकिन जल्दी वो जान जाती है कि जिसे वो बोल्ट समझ रही है वो एक बहरूप या डॉग है। क्योंकि पिया का मैनेजर चाता था कि वो किसी भी तरह फेक बोल्ट के साथ ही सोकी सुटिंग करना सुरू करे लेकिन पिया ऐसा करने के लिए राजी नहीं थी। अब वहाँ पर सोकी हेड मिनी भी आ जाती है जो पिया को समझाती है कि अगर पिया सोकी सुटिंग करना स्ट इार नहीं था और अपने मुह से लगता है ठुक से बाहर आ जाता है और इसे लगता है कि उसने अपने सूपर पावर से ही इस ट्रक का दरावाजा खोल दिया जिससे वो बहुत खुच था लेकिन जब रंगू बोल्ट को बताता है कि उस ने बाहर से ठुक का दर उप्सन सेंटर की तरफ निकल पड़ते हैं वो दोनों गार्ट को चकमा दे कर अंदर पहुँच जाते हैं बोल्ट मिली को जेल से बाहर निकाल लेता और वो दोनों बाहर की तरफ भागने लगते हैं रंगू को इस समय एक डॉग ने पकड़ रखा था गार्ट जब बोल्ट और मिली का रास्ता रोग रखा था रंगू के जोर से टकराने से वो गार्ट भी नीचे गिर जाता और वो तीनों वहां से भागने लगते हैं उन तीनों के भागने के दोरान सिलेंडर के आपस में टकराने से एक जोरदार ब्लाश्ट होता है लेकिन अब तक वो सभी सुरक चित वहां से बाहा निकल चुके थे और वो तीनों अब एक बस में चड़ जाते हैं बोल्ट को अब बता चल गया था कि सच में उसके पास कोई सूपर पावर नहीं है और नहीं वो कोई सूपर डॉग है बोल्ट जब मिली से अपने बारे में पूछता है तो मिली बोल्ट को बताती है कि वो सिर्फ एक नॉर्मल सा डॉग है और फिर इसके बाद वो बोल्ट को एक नॉर्मल डॉग की तरह ही रहना सिखाती है मिली उसे बताती है कि डॉग्स को चलते हुई गाडियों के विंडो से बाहर देखना बहुत पसंद होता है और जब बोल्ट ऐसा करता है तो सच में उसे बहुत अच्छा लगता है जिससे वो बहुत खुश था अब बोल्ट जब सोया होता है तो मिली उसे आकर नीन से जगाती है और अपने साथ एक जगे पर ले जाती है जहां पर उसने बोल्ट और खुद के रहने के लिए एक छोटा सा घर बनाया था बोल्ट य उसे बताया था कि उसे पिया हॉलिवुड में ही मिलेगी हॉलिवुड पहुँचकर बोल्ट को दो कबूतर मिलते हैं जिन से बात करके उसे पता चलता है कि वो बोल्ट की एक्टिंग से बहुत खुश थे और उसके साथ एक मूवी बनाना चाते थे बोल्ट उन दोनों कर उसके उपर हमला काने लगता है रंगो को देखकर कमांडो पूरी तरह से हैरान था वही दूसरी तरह बोल्ट जब अपने घर वापस पहुचता है तो वो बहुत खुश होता है दरसल पिया को ढूनने जाने से पहले बोल्ट पिया के साथ हॉलिवुड में ही रहा करता थ जहां पर वो खुद को एक सूपर डॉग समझकर पिया के साथ फिल्म की सूटिंग करता था अब बोल्ट जब पिया को अपनी तरह दिखने वाले एक डॉग के साथ खेलते हुए देखता है तो वो बहुत दुखी होता है क्योंकि उससे लगता है कि पिया ने उससे नहीं ब पापस जा रहा था लेकिन मिली उससे समझाती है कि पिया उससे आज भी बहुत ज़्यादा प्यार करती है और जिस डॉग को उसने पिया के साथ देखा वो सिर्फ सूटिंग के लिए पिया के साथ था अब अचानक से आग में फसी पिया के चिलाने की आवाज जब बोल्ट को सुनाई दीता है तो बोल्ट मिली और रंगू पिया को बचाने के लिए स्टेज की तरफ निकल पड़ते हैं बोल्ट रंगू की मदद से दरवाजा बंद होने से पहले ही अंदर चला जाता है और चारो तरफ पिया को ढूनने लगता है बोल्ट को देखकर पिया बहुत गले से लगा लेती है वहाँ चारो तरफ आग की लपटे तीज होती जा रही थी इसलिए बोल्ट पिया के साथ किसी तरह उजगे से बाहर निकलने की कोसिस करता है लेकिन काफी ज़्यादा धुआ होने की वज़ए से पिया आगे नहीं बढ़ पा रही थी और एक जगे पर बैठ जाती है पिया बोल्ट को अकेली वहाँ से जाने को कहती है लेकिन बोल्ट पिया को अकेली छोड़ कर वहाँ से जा नहीं सकता था इसलिए वो भी पिया के साथ वही पर बैठ जाता है अब बोल्ट जब पास में एक पाइपलाइन को देखता है तो उसके पास जाकर ज प्रेडिट उन्हें दिलवाएगा जिससे वो काफी अमीर बन जाएंगे लेकिन पिया की मॉम मैनेजर को लात मार कर बाहर फिक देती है अगले सिन में हम पिया को हॉस्पिटल में देखते हैं जहां पर डॉक्टर पिया को बताते हैं कि ज्यादा चूट लगने की वज़े से पूरा चेहरा बदलना पड़ा और अब पिया एक नए चेहरे के साथ थी डॉक्टर की बात सुनकर पिया उनसे कहती है कि ये तो काफी अच्छी बात है क्योंकि कैली को अब उसे पहचान नहीं पाएगा लेकिन अब अचानक से वहाँ पर डॉक्टर कैली को आ जाता है जो ये सब रंगू टीवी पर देख रहा था यानि कि सच में पिया का चेहरा बदला नहीं था बलकि वो तो सिर्फ एक मूवी का सीन था अब रंगू और मिली बोल्ट के साथ ही पिया के घर में रहती थे और वो काफी खुश थे पिया साथ में उन सभी का एक प्यारा साथ पिक